हिंडनबर्ग एक रिपोर्ट देता है अदानी ग्रुप के बारे में और वो रिपोर्ट को बेस करके मार्केट में इतना फियर हो जाता है कि वो चार हज़ार का अदानी एंटरप्राइज का शेयर अभी पंद्रह सौ में बेच रहा है। और करंट मार्केट प्राइस जो पंद्रह सौ रुपया करके है, आज इतना फ्लक्चुएशन हुआ, आज पच्चीस परसेंट लगभग, पच्चीस तीस तीस परसेंट लगभग गिरा, फिर से वापस वो रिटर्न किया। मतलब ग्यारह सौ तक आ गया था पंद्रह सौ का शेयर, उसके बाद फिर से वो वापस जाके अप्रॉक्स दो तीन परसेंट नीचे वो क्लोज हुआ। तो ये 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 जो अदानी के बारे में पूरा आज दिन भर हर न्यूज़ चैनल में ये अदानी के बारे में ही चल रहा है, क्योंकि ये जो एक बहुत बड़ा अमाउंट है, राइट, एक सौ पचास बिलियन का उनका कंपनी हो गया था और वर्ल्ड में पचास साठ बिलियन का हो गया था, एक सौ पचास साठ। वर्ल्ड का third number third richest person बन गए थे। और ये पाँच सात दिन के अंदर एक हफ्ते में एक झटके में एक रिपोर्ट कंपनी को पूरा आ, उसका जो शेयर प्राइस पूरा सीधा पैंतीस छत्तीस सौ रुपया करके चल रहा था और सीधा आके पंद्रह सौ पे लग गया। और आज वो बाउंस बैक नहीं करता तो ऑलमोस्ट ग्यारह सौ के आसपास आ गया था। तो लोग ने लोगों ने अपना ट्रस्ट जताया है। तो सोचे कि ये प्राइस जो अभी का जो प्राइस आ गया है ग्यारह सौ रुपया या बारह सौ रुपया, ये एक बेस वैल्यू से मतलब और ऊपर जाना चाहिए। तो लोग परचेज फिर से किए हैं और परचेज करने के बाद शेयर फिर से बाउंस बैक होके ऑलमोस्ट उसका प्राइस पे आ गया है। तो मंडे बहुत क्रूशियल रहेगा। मंडे देखा जाएगा कि ये प्राइस क्या हो रहा है, प्राइस लोग उस पर ट्रस्ट कर रहे हैं या फिर से डर के सेल कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट डे रहेगा मंडे, क्योंकि ये इतना सौ बिलियन डॉलर जब सेल होता है ना, सौ बिलियन डॉलर छोटा रकम नहीं है, और वो सात दिन के अंदर जो मार्केट से सेल होता है तो सोच सकते हो मार्केट का, इंडियन मार्केट का क्या हाल हालत हो सकता है। L I C, S B I और बहुत सारे बैंक अदानी को लोन दे के रखे हैं। तो इसीलिए पार्लियामेंट में भी ये अपोजिशन गवर्नमेंट को क्वेश्चन कर रहा है, ऑब्वियसली करना चाहिए कि ये इतना बड़ा रकम एस बी I क्यों लोन दिया है, एल आई सी क्यों लोन दिया है। पर क्लैरिफिकेशन भी आया है कि हम लोगों ने अपना एसेट जो देख के अपना लोन दिया गया है, परमिसेबल लिमिट में ही दिया गया है और उस वो कि ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा बैंक के ऊपर, एस बी I के ऊपर। तो एस बी I भी आज नीचे गया था और वो फिर से वो वापस क्लोजिंग टाइम पे फिर से वापस आया।
और आपको एल आई सी का ऑलमोस्ट छत्तीस हज़ार करोड़ ऐसे जो रिपोर्ट आ रहा है डिफरेंट रिपोर्ट वो लोग अदानी को, अदानी ग्रुप को not only Adani enterprise Adani total gas हो गया, अदानी ग्रीन हो गया, ऐसे बहुत सारे कंपनी अदानी ग्रुप का लिस्टेड अराउंड टेन कंपनी जो लिस्टेड है, वो सारे कंपनी को total on total L I C around thirty six thousand crore as a debt equity investment ऐसे different kind of investment through पे ये दिया है। तो ऑलमोस्ट उसका जो इन्वेस्टमेंट डबल हो गया था, जो अदानी का प्राइस जब थ्री थाउज़ेंड एट हंड्रेड या फोर थाउज़ेंड के आसपास था तो एल आई सी का शेयर का वैल्यू तब सत्तर अस्सी हज़ार करोड़ का हो गया था। लेकिन अदानी के साथ साथ इन लोगों का भी मार्केट प्राइस, इन लोगों का भी जो प्राइस, पैसा उन लोग इन्वेस्ट किए थे वो बहुत घट गया है। ये शेयर का पूरा खेल है, शेयर का प्राइस के हिसाब से वो रिच, कौन कितना रिच है वो हिसाब से कैलकुलेशन किया जाता है। कि उन लोगों के पास नेट इतना पैसा नहीं होता है, नहीं तो आप सोचोगे कि दो दिन पहले ही वो थर्ड रिचेस्ट था, उसका पैसा कोई चोरी कर लिया क्या, इतना पैसा क्यों कहाँ चला गया कि फिर से पंद्रह बीस सीरियल नंबर पे चले गए। तो यही है कि वो पैसा उनके पास कैश नहीं रहता है, सब शेयर के हिसाब से रहते हैं। ये सब बड़े बड़े कंपनी का जो फाउंडर्स होते हैं, सीईओ होते हैं या जनरली जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, तो ये मेनली वो लोग का शेयर होता है। तो शेयर का प्राइस के हिसाब से उन लोगों का नेटवर्थ कैलकुलेट किया जाता है कि उनका पास कितना, वो मतलब वो शेयर बेच देंगे तो वो उतना रिच बन सकते हैं। लेकिन ज़्यादा मार्केट में सेलिंग होता है तो वो पर डाउन जाता है, मार्केट गिरता है। आ, तो अदानी ग्रुप का एफपीओ भी आ, आया था और वो फुल्ली सब्सक्राइब हो गया था। आ, कोई कोई लोग बोल रहे कि अदानी खुद उनका जो रिलेटिव कंपनीज है या उन लोगों का, उनका जो इनसाइडर्स है वो लोग ख़रीदे थे, इसीलिए अदानी कैंसिल कर दिया एफपीओ को, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट में बहुत सस्ते में शेयर मिल रहा है तो लोग क्यों तीन हज़ार दो सौ तीन सौ दे के आपका शेयर ख़रीदेंगे, तो इसीलिए लोग नहीं खरीद रहे थे और इसीलिए शायद उनको कैंसिल करना पड़ा। एफपीओ भी कैंसिल हो गया, तो वो भी एक नेगेटिव न्यूज़ था अदानी के लिए। तो अदानी का फंडामेंटल अभी तक इतना वीक नहीं है, सबका यही कहना है कि जो शेयर प्राइस है वो काफ़ी ओवर वैल्यूड है और इसमें कुछ इनसाइडर ट्रेडिंग हो या इसमें कुछ जो कि शेयर मैनिपुलेशन हुआ है, तो ये हुआ है तो वो तो चैलेंज दे रहे हैं सभी को।
वो एक तरफ से कि आप अपना जो लूप होल्स है उसको आपको सुधारना चाहिए, क्योंकि फ्यूचर में इस टाइप का प्रॉब्लम ना हो और रिटेल इन्वेस्टर इसमें फंस ना जाए। क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर क्या होता है ना, हम लोगों जैसे हम लोग को पता नहीं होता है क्या चल रहा है, भाई सस्ते में मिल रहा है, अदानी चार हज़ार था अभी हज़ार में मिल रहा है, खरीद लेते हैं, हम लोग ऐसे सोच लेते हैं। लेकिन हम लोगों को न्यूज़ के साथ ये सब थोड़ा अपडेट रहना है कि क्या चल रहा है एक्चुअली मार्केट में, हमें ख़रीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए, what is the situation going on, company का लोन कितना है, कंपनी का बिजनेस कितना है, प्रॉफिट कितना कर रहा है। तो प्रॉफिट चार पाँच सौ four hundred five hundred crore के आसपास का कंपनी जो प्रॉफिट कर रहा है, लेकिन दो हज़ार तीन हज़ार दस हज़ार करोड़ का प्रॉफिट वाले कंपनी इंडिया में अवेलेबल है और उन लोगों का शेयर का प्राइस इतना तेज़ी से नहीं बढ़ रहा है, तो अदानी का क्यों बढ़ रहा है? तो कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो सकता है। मैं तो ये अदानी ग्रुप से ही बाहर हूँ, मुझे तो जो प्रॉफिट इतना नहीं दिख रहा है, जो डिविडेंड नहीं दे रहा है, मुझे वो कंपनी इतना अट्रैक्टिव नहीं लगता है। भले वो कितना वैल्यूएशन हो गया, कितना वो रिटर्न दे दिया शेयर होल्डर को, तो मैं थोड़ा सा उससे दूर रहता हूँ। मुझे अदानी ग्रुप देख रहा था, देख रहा था, लग रहा था कि साहब मैं कुछ मिस तो नहीं कर दिया है, ये इतना बढ़ जा रहा है। लास्ट एक साल से मैं देख रहा हूँ वो शेयर का प्राइस आ, आ, मतलब पंद्रह सत्रह सौ आठ सौ सात सौ से इससे करके चार हज़ार हो गया, मतलब दस गुना, मतलब सात आठ गुना शेयर का प्राइस बढ़ गया। तो जो फियर ऑफ मिसिंग आउट होता है ना, फोमो एक होता है, तो लगता है कि चलो अब मेरा पास शेयर नहीं है, इत, इतना बढ़ गया, मैं भी इन्वेस्ट कर दूँ। लेकिन हमेशा मैं मतलब ये स्टार्टिंग में होता था, अभी इससे तो थोड़ा दूर है, अभी स्टेबिलिटी हो गया है थोड़ा बहुत, तो लगता है कि नहीं हमें इसमें नहीं जाना है। जो लग रहा है कि कंपनी का जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा है, जो कि उसका एसेट और प्रॉफिट से लग रहा है, तो मुझे, मैं इसीलिए उससे आउट हूँ। तो ऑब्वियसली अदानी के लिए एक बहुत बड़ा टेस्ट रहेगा। अदानी के साथ साथ बैंकों का भी हालत ख़राब है, क्योंकि वो कुछ ना कुछ अदानी को प्रॉब्लम होगा तो बहुत बड़ा अमाउंट जो बैंक उसको लोन या उसका डिफरेंट इन्वेस्टमेंट करके रखे हैं उसके लिए बहुत या वो जो शेयर प्लीज करके पैसा लोन लिए हैं, ये सब बहुत प्रॉब्लम में डाल देगा बैंक को, बैंक का फाइनेंशियल वीक हो जाएगा। और ये एक बहुत बड़ा ट्रस्ट फैक्टर है जो कि पब्लिक, जनरल पब्लिक जो एसबीआई में पैसा रखें या आप एलआईसी में इन्वेस्ट किए हैं, एलआईसी मान लो कोलैप्स हो जाएगा तो लोगों का जो ट्रस्ट है वो रहना मुश्किल हो जाता है। इस टाइप का एक बड़ा से बड़ा जो कंपनी जब गिरता है तो मतलब ये सबको इफ़ेक्ट डालता है। Not only वो अपना कंपनी को प्रॉब्लम में डालता है, अपना रेपुटेशन को खुद मतलब गिराता है। ये उसके वो एक इकोसिस्टम को गिरा देता है, इतना बड़ा कंपनी जब फेल होता है राइट। तो सौ बिलियन डॉलर का जब सेल होता है मार्केट में तो सोच सकते हो कितना भारी सेल है ये, कितना बड़ा सेल है, लोग इतना डर के मारे सेल करते हैं, ठीक है। तो लेकिन बाकी लोग कुछ हिम्मत दिखाएँ, आज ख़रीदें। तो ये वॉरेन बफेट जो एक बोलते हैं कि when the market is market means all fear to buy, वो इसी टाइम टाइम पे वही कंपनी को ख़रीदते हैं। और market is at its top, और सब लोग जो एक शेयर के बारे में आता है कि वो बहुत बढ़ेगा बहुत बढ़ेगा, खरीद रहे हैं, पैसा बढ़ रहा है, तो वो शेयर से दूर रहते हैं। Maybe that is the smart investment. तो आज ही सुबह को लोग खरीद के बेच देते तो ग्यारह सौ पे, मतलब एक एक शेयर पे पाँच सौ रुपया करके बन जाता। उस टाइप का कंडीशन है जो कि ट्रेडर है, लेकिन आप हिम्मत दिखाना बहुत मुश्किल है कि हज़ार तक चला गया शेयर तो शायद पाँच सौ तक ना आ जाए और मेरा <laughs> पैसा आधा ना हो जाए। बहुत एक आपको एक मतलब इस इस टाइप का जब गिरता है उसको आप मतलब टैकल करना या उसमें आप ब्रेव बन के इन्वेस्ट करना, it's a very difficult task. तो let's see how Adani is coming back और बाउंस बैक एज बिफोर, और how let's see it can reach its original position और नॉट, जो कि वो अपना मार्केट कैपिटलाइजेशन बोलिए या करंट मार्केट प्राइस चार हज़ार का जो पहुंचा था उतना पहुंच पा रहा है कि नहीं, और या दुनिया में एक जो पोजीशन था टॉप टेन के अंदर वो वापस मिल पा रहा है कि नहीं। लेकिन ये गर्व की बात था कि हाँ इंडिया से भी दो तीन चार नंबर के अंदर एक नाम आता है, तो ये सस्टेन करता तो बहुत गर्व की बात रहता है हर इंडियन को, क्योंकि हमारा एक इंडियन है जो कि टॉप टेन रिचेस्ट पर्सन, तो हम लोगों को गरीब बोलना बंद किया करो इस टाइप का मतलब आप आ, बोल सकते हो, या the whole world also top ten list देखते रहते हैं, चलो इंडिया से थर्ड है सेकंड है तो इंडिया को लोग इतना कमज़ोर ना समझ समझते। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ होता है। हाँ, ये एक चीज़ है कि मतलब एक आदमी के पास बहुत पैसा इकट्ठा हो जाता है जब कैपिटलिज्म होता है ना, जो आ, कोई एक रिच है बाकी इतना गरीब लोग है, इसका मतलब एक कोई किसी के पास बहुत पैसा इकट्ठा हो रहा है, तो ये इतना अच्छा नहीं है। आ, लेकिन ठीक है, एक, एक दो रहेंगे तो टॉप टेन के अंदर एटलीस्ट वर्ल्ड के सामने एक इमेज आपका बन सकता है।
तो जिस तरफ़ से वो गिरे हैं वो तो अभी नहीं लग रहा है कि एक दो साल के अंदर कुछ बाउंस बैक होने वाला है, पर पता चलेगा मंडे मार्केट से। तो फिर मिलते हैं। आपका इन्वेस्टमेंट है तो मुझे लग रहा है आप स्ट्रांग रहना चाहिए, फियर रहो के, क्योंकि ऑलरेडी चालीस पचास परसेंट घट गया है तो उस प्राइस में आपको बेच के क्या फ़ायदा होगा। बेटर हाँ हम लोगों को यही करना चाहिए कि स्टेबिलिटी या कब वापस आ रहा है उसमें उस तब तक वेट करने से अच्छा रहेगा। बाकी आप अपना फाइनेंशियल एडवाइज़र से डिस्कस करके जो भी डिसीजन ले ले सकते हैं, क्योंकि ये सब रिस्की स्टॉक्स होते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे और एक वीडियो में। तब तक के लिए bye, good night, take care, thank you for watching.